अपना फायर प्लम का पेड़, जिसकी
कुछ इस तरह से हम अब इसमें प्रूनिंग कर रहे हैं। देखिए मैंने हेड बैक दे दी ताकि अच्छी एक फैदरिंग हो जाए।
तो प्रूनिंग करने के बाद इसमें छः से दस दस इंच के बीच में ग्रोथ आ गई है। पहले पेड़ की एक शेप बनानी होती है हमें कहीं ना कहीं। ये देखिए, लीडर के पास से तीन तीन टहनियाँ लगती है तो हमें पलम में इन तीन टहनियों को नमस्कार किसान एवं बागवान भाइयों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि सब बढ़िया और स्वस्थ होंगे। तो आज अपने ऑर्चर्ड पर पुनः एक बार फिर से हूँ। देखिए, यह है अपना फायर प्लम का पेड़, जिसकी हमने कुछ टाइम पहले ही इसमें बैंडिंग कर दी थी। कुछ इस तरह से देखिए, अब पेड़ इस तरह से है। तो आज की जो हमारी वीडियो रहने वाली है किसान एवं बागवान भाइयों, वो है कहीं ना कहीं समर प्रूनिंग पर। और जैसे हमने समर प्रूनिंग की भी है तो उसके रिजल्ट्स भी एक पूरी वीडियो में आपको समर प्रूनिंग करना भी सिखाऊँगा और उसी वीडियो में उसी प्रूनिंग के रिजल्ट्स भी आज शेयर करने वाला हूँ। तो कहीं ना कहीं पूरी एक वीडियो आपके साथ यह शेयर की जाएगी। तो देखिए कुछ इस तरह से है पेड़ अभी। तो एक यह पेड़ है जो हमने अनप्रून्ड छोड़ा हुआ है, एक इधर भी एक और पेड़ है देखिए जिसको हमने अनप्रून्ड छोड़ा हुआ है। अब ऐसा क्यों किया है हमने कि हम क्या कर रहे हैं, इन जो दो पेड़ हैं, जैसे मैंने आपको इन दो पेड़ों को दिखाया, इसी तरह से हमने कुछ और भी पेड़ रखे हैं। तो हमने क्या करना है कि कुछ पेड़ों को अनप्रून रखना है और कुछ में प्रूनिंग की है। जैसे मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए इनमें हमने प्रूनिंग की है। तो प्रूनिंग करने के बाद इसमें छः से दस दस इंच के बीच में ग्रोथ आ गई है। कईयों टहनियों में एक एक फीट तक भी ग्रोथ गई है। तो कहीं ना कहीं किसान एवं बागवान भाइयों, हम एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, हम अच्छी ग्रोथ किस तरह से ले सकते हैं समर प्रूनिंग करके या बिना समर प्रूनिंग करके। तो इस पौधे में देखिए हमने समर प्रूनिंग कर दी थी, तो समर प्रूनिंग इधर से की हुई है देखिए, तो इधर से एक ग्रोथ गई है अच्छी। देखिए इस तरह से हर जहां जहां से एंगल गया है। तो मैं दिखाता हूं पहले आपको आज से एक मंथ पहले की वीडियो जब हमने इसमें प्रूनिंग की थी समर प्रूनिंग। तो आइए उसको आप पहले देखिए, फिर जाके मैं आपको इसमें बताता हूं कि हमने क्या क्या चीजें की है।
तो किसान एवं बागवान भाइयों, अब आप देख रहे हैं हम इसमें प्रूनिंग कर रहे हैं। देखिए यह समर प्रूनिंग की जा रही है। इस तरह से मैंने हेड बैक दिया इस टहनी में। तो इसको हम ऊपर जो ये ग्रोथ गई है इससे काटते हैं, इसकी दूसरी टहनी ये ठीक नहीं रहेगी तो मैं इसको नीचे से इस तरह से काट देता हूँ। हेड बैक दे दिया। देखिए अब इसको हम इधर से काटते हैं, देखिए ताकि बाहर अच्छी फैदरिंग हो सके। तो ऊपर जो ये टहनी है इसको इधर से काट दिया। अब लीडर जो है इसको हम ऊपर साइड टहनी के लिए रखेंगे। तो इस तरह से देखिए अब इधर टहनी है, इसको भी हेड बैक दे देते हैं। अब देखिए आप पेड़ हमारा किस तरह से एक अच्छी शेप में बन चुका है। अब हम एक दूसरे पेड़ की तरफ चलते हैं। देखिए यह भी एक पेड़ है और अच्छी ग्रोथ इसने भी ली है कहीं ना कहीं। अब इस ग्रोथ को हम कन्वर्ट करेंगे एक अच्छी फैदरिंग में। तो ये पहला हेड बैक दे दिया। देखिए दूसरा इधर देखिए इस टहनी को इधर से काट देता हूँ और इस टहनी को ये मैं स्टब रखता हूँ थोड़ा सा और ऊपर से इसको हेड बैक दे देता हूँ कुछ इस तरह से देखिए। और निचली साइड इसको हेड बैक दे दी ताकि अच्छी फैदरिंग हो। और लीडर के साथ जो इसका कॉम्पिटिटर है देखिए तो ये क्या कर रहा है, ग्रोथ खा रहा है, तो मैंने इसको हेड बैक दे दिया लिटिल बिट, तो इधर से एक अच्छी फैदरिंग होगी। और लीडर मैंने काट दिया है देखिए कुछ इस तरह से है। अब अब इसमें फ्रूटिंग भी हुई है, तो आप देख सकते हैं ये देखिए प्लम हमारे फ्रायर प्लम है। तो अभी ये एक मंथ पहले की वीडियो है, अब बाद में देखिए।
किसान एवं बागवान भाइयों, तो एक महीने के बाद यह प्लांट वही है देखिए। तो इस तरह से हमने कुछ कहा था आपको कि ये है बर्ड्स जो फॉर्मेशन हुई है वो टहनियाँ, तो ऊपर हमने इधर इधर कट दिए थे देखिए, जहाँ जहाँ कट दिए हमने बाहर के लिए आंखें रखी थी, तो वही आंखें स्प्राउट हो गई देखिए कुछ इस तरह से। और इन्होंने पाँच से छः छः इंच का इन्होंने दस दस इंच का इन्होंने देखिए एक फिट फिट ग्रोथ ले ली है। अब कहीं ना कहीं इसका भी फायदा यह है कि हमारा पेड़ एक तो जल्दी मेरे ख्याल से बड़ा हो जाएगा एज कंपेयर टू जिनमें हमने प्रूनिंग नहीं की है। तो ये देखिए ये लीडर गया, हमने हेडबैक मारा था, जैसे आप वीडियो देख लें पीछे लीडर था, इधर से हेडबैक मारी तो ये देखिए नई ग्रोथ गई है, एक स्ट्रॉन्ग ग्रोथ जाएगी। क्यों? क्योंकि हमने नीचे एक स्ट्रॉन्ग डंडा तैयार कर दिया है, नहीं तो हमें विंटर में ये फिर से इधर से ही काटना पड़ता। हमने समर में इसको इधर से काट दिया और यह ग्रोथ नई साल की है। देखिए एक ही साल में हम डबल ग्रोथ ले रहे हैं इसका मतलब। तो इसके नीचे जो ये आइज थी देखिए, इनको हमने क्या कर दिया, रिमूव कर दिया और इस तरह से हमने अपने जैसे एक स्पेस वाइज एक अच्छी कैनोपी के वाइज हमने टहनियाँ इसमें रख दी है। तो ये देखिए इस इधर से भी आपको विश्वास होगा कि उस वीडियो में भी आप देख सकते हैं, देख लेना उधर हमने फ्रायर पलम आपको दिखाया है कुछ इसी तरह से। ये वही पलम है और वही पेड़ है देखिए, आफ्टर समर प्रूनिंग के बाद इस तरह से रिजल्ट है। अब मैं भी आपको थोड़ा सा सिखाऊंगा, जैसे हमने इन आइज को निकाला है तो मैं उधर लेके चलता हूँ जहाँ हमने समर प्रूनिंग करने के बाद कुछ भी पेड़ में नहीं किया। तो समर प्रूनिंग के बाद आपको पेड़ में क्या करना चाहिए तो वो आप उधर से सीख सकते हैं। तो चलिए हम पहले उधर चलते हैं। तो ये देखिए किसान एवं बागवान भाइयों, उस टाइम हम क्या कर रहे थे, इन्हीं गड्ढों में पानी डाल रहे थे पहले तो, और फिर जाके हमने जब पानी पुनी डाल दिया था तो उसके बाद हमने इनमें प्रूनिंग भी की थी कहीं ना कहीं। अब देखिए पेड़ किस तरह से तैयार हो गया है, कुछ इस तरह से देखिए। अब हम हमारा काम पता क्या होता है, जैसे इधर से देखिए मैंने एक दो दो आइज रिमूव कर दिए थोड़े टाइम पहले ही। तो इस लीडर के साथ जो भी टहनियाँ लगती है देखिए कुछ इस तरह से हमको इनको निकालना है ताकि लीडर में ही सबसे अच्छी ग्रोथ जाए और पहले पेड़ की एक शेप बनानी होती है हमें कहीं ना कहीं। ये देखिए लीडर के पास से तीन तीन टहनियाँ लगती है, तो हमें पलम में इन तीन टहनियों को तीन टहनियों में से दो टहनियों को, ये देखिए लीडर के पास तीन तीन टहनियाँ लगी हुई थी तो तीन में से दो को मैंने रिमूव कर दिया है। अब निचली साइड वाली भी मैं रिमूव कर दूँगा ताकि लीडर को अच्छी ग्रोथ लगे और लीडर सीधा ग्रो करता रहे। देखिए निचली साइड भी लीडर बनाया है। तो कुछ इस तरह से देखिए, ये टहनी हमने सिंगल रख दी, ये टहनी भी हमने सिंगल रख दी जो आगे जाने वाली है। तो ऊपर देखिए अब लीडर में देखिए फिर से इधर एक और टहनी एक्स्ट्रा लगी है। अब क्या करेगा, लीडर ग्रो अच्छी तरह से करेगा जब इसके साथ कुछ भी नहीं है। ये देखिए नीचे वाले लीडर के साथ जो कि एक नई टहनी बनेगी इन फ्यूचर। ये देखिए अब इसके साथ भी कहीं ना कहीं ये नहीं रहा कंपटीशन। इसको हम चाहें तो थोड़ा सा हल्का बैंड कर देंगे इस तरह से ताकि एक फैदर इस साइड के लिए भी आ जाए। तो नीचे नीचे सही है, देखिए कुछ इस तरह से। जो जो आपको लग रहा है नई टहनियाँ जो आपके लीडर की ग्रोथ खाएगी तो उनको निकाल देना सही रहता है। ये देखिए अब पेड़ इस तरह से है, ये एक साल का ही पेड़ है, दो साल का नहीं है। कुछ इस तरह से थोड़ा आगे चलते हैं हम। ये भी है एक साल का ही पेड़, अभी ये ग्रो कर रहा है। ये देखिए इधर, तो इधर भी वैसा ही है। पहले पेड़ देख लीजिए आप, ये है पेड़। तो पेड़ में क्या है कि ये देखिए ये टहनियाँ निकल रही है, तो इनको आप निकाल ही दें तो बेहतर रहेगा। ये देखिए कुछ इस तरह से, ये देखिए दो टहनियाँ लगी है, तो हमने ये निकाल दी और लीडर ग्रो करता रहेगा आगे। निचली साइड से देखिए लीडर ग्रो करता रहेगा। ऊपर हमने बेंडिंग भी कर दिया कुछ इस तरह से देखिए, ताकि लीडर को ग्रो करने में आसानी हो। और ये जो नीचे वाला स्ट्रॉन्ग फैदर है तो फैदर ही बने पेड़ के लिए। अब देखिए दूर से दिखाता हूँ मैं पेड़ कितना अच्छा लग रहा है, ये देखिए। तो किसान एवं बागवान भाई ये होते हैं कुछ समर प्रूनिंग के हैक्स। तो आप भी अपने ऑर्चर्ड में कीजिए और अच्छी तरह से अपने पेड़ को ग्रो करें। हम एक्सपेरिमेंट भी वैसे कर रहे हैं, कुछ पेड़ों में हमने प्रूनिंग नहीं की है, उनको अनप्रून छोड़ा है और कुछ में हमने इस तरह से प्रूनिंग कर दी है। देखिए अब हम देखेंगे इन फ्यूचर कौन सा पेड़ हमें बेस्ट लगेगा, जो पेड़ हमारे लिए बेस्ट रहेगा तो हम उसी के अकॉर्डिंग काम करेंगे। तो ये देखिए अपना ऑर्चर्ड और ऑर्चर्ड में आई हुई क्रॉप एप्पल की कुछ इस तरह से है। तो किसान एवं बागवान भाइयों, उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो यार देन चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, मिलते हैं पुनः एक और नई वीडियो के साथ।